आज 9 सितंबर 2000 2024 है और आज दिन है पीर का। इस वीडियो में सौर सेल के दरमियान जारी जंग के हवाले से ताज़ा तरीन खबरें हैं, नई अपडेट्स, नई मालूमात और डेवलपमेंट्स हैं, वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। दक्षिणी इकराम और इसराइल के दरमियान इस वक्त शदीद घमसान की खूनी जंग चल रही है। आज इस जंग का तीन सौ अड़तीसवां दिन है। इसराइली फौजें गाजा के अंदर घुसी हुई हैं, जहां पर गाजा के मुजाहिदीन और अल्लाह के सिपाही दुश्मनों से लड़ रहे हैं। मैदान जंग से मिलने वाली आज की बड़ी खबरें हैं मेरे सामने, जो मैं आपके सामने रखूंगा, जिनसे आपको पता चलेगा कि गाजा में इस वक्त क्या चल रहा है। नासिर इकराम, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं इस वक्त गाजा में यह इस शहर के तीन बजे का वक्त है। गुलदस्ता रात बारह बजे से लेकर आज दोपहर तीन बजे तक की तफसील है मेरे सामने, यानी पिछले तकरीबन पंद्रह घंटों में क्या हुआ है यह मैं आपके सामने रखूंगा। पिछले पंद्रह घंटों में मुजाहिदीन की घास के मुख्तलिफ इलाकों में झड़पें हुई हैं, जैतून के अंदर और इसी तरह से खान यूनुस के अंदर और राफा के अंदर, दिल में जमालिया में, और इसी तरह से तेल हवा के इलाकों में मुजाहिदीन की झड़पें हुई हैं। और मुजाहिदीन ने बताया है कि गुलदस्ता पंद्रह घंटों में शहरी फौज के मस्जिद तीन यहूदी फौजी टैंक के मुजाहिदीन ने तबाह कर दिए हैं, जबकि पिछले पंद्रह घंटों में मुजाहिदीन के हाथों मजबूर तौर पर इसराइल के मजीद पच्चीस यहूदी फौजी हलाक और जख्मी कर दिए गए हैं। न सिर्फ मुजाहिदीन की रिवायती कार्रवाइयाँ जारी हैं, मुजाहिदीन अपनी हिकमत अमली और स्ट्रेटजी के मुताबिक कार्रवाइयाँ करते हैं, बारूदी बम नस्ब करते हैं, ज़मीन में और बचाव का फिदाई हमला करते हैं इस्लामी बमों से, और कभी कंधे पर यासीन मिसाइल लादकर दुश्मन के टैंकों को टारगेट करते हैं, और कभी मुजाहिदीन के स्नाइपर शूटर कार्रवाई करते हैं, और कभी आमने सामने जाकर दुश्मन के साथ झड़पे करते हैं। तो पिछले 24 घंटे में पिछले 15 घंटों में तीन यहूदी फौजी मस्जिद टैंक तबाह किए गए हैं और इसी तरह से 25 यहूदी फौजी हलाक और जख्मी किए गए हैं। गुज़िश्ता 11 महीनों में जंग का यह बारहवां महीना शुरू हो चुका है। गुलदस्ता 11 महीनों में मुजाहिदीन के हाथों मजबूरी तौर पर इसराइल के तीस हजार आठ सौ तीस यहूदी फौजी हलाक और जख्मी हुए हैं। जी हाँ, गुज़िश्ता तीन सौ अड़तीस दिनों में तीस हजार आठ सौ तीस यहूदी फौजी या हलाक हुए हैं या फिर जख्मी हुए हैं और तीन हजार तीन सौ पैंसठ यहूदी फौजी टैंक के मुजाहिदीन ने तबाह किए हैं। कुल उसी तौर पर इसराइल अपने निशानात को जाहिर नहीं करता है। इसराइली मीडिया के मुताबिक दस हजार से ज़्यादा यहूदी फौजी हलाक और जख्मी हुए हैं और इसराइली मीडिया के मुताबिक सात सौ से एक हज़ार के दरमियान यहूदी फौजी टैंक तबाह हुए हैं।
लेकिन असल तादाद बहुत ज़्यादा है और मुजाहिदीन ने जो तादाद बताई है, ये भी तखमीना पर और अंदाजे पर बनी है। असल तादाद इससे कहीं ज़ाहिर है। दूसरी तरफ आज मुजाहिदीन इसराइल कुद्स ने गाजा की सरजमी से इसराइल के इलाके पर और रूस पर मिसाइलों की बारिश की है। इसराइल के मुजाहिदीन मुजाहिदीन ने बताया कि हम जंग के बारह महीने में दुश्मन पर गाजा की सरजमी से मिसाइल दाग रहे हैं और दुश्मन के खिलाफ लड़ने का ऐलान कर रहे हैं। दुश्मन हमारी सलाहियतों को अभी तक खत्म न तो कर सके हैं और ना ही इंशा अल्लाह कर सकेगा। ये काम गाजा के मुजाहिदीन बता रहे हैं कि ज़मीन के नीचे मुजाहिदीन वॉर मिकदार में असलहा तैयार कर रहे हैं। अमेरिका और इसराइल ने गाजा पर पिछले ग्यारह महीनों में साढ़े पाँच हजार से ज़्यादा बम बरसाए हैं, जिनमें से मुजाहिदीन को तकरीबन दस फीसद से ज़्यादा ऐसे बम थे जो नहीं फटे, जो मुजाहिदीन को माले गनीमत में हासिल हुए हैं। बल्कि मुजाहिदीन का ये भी दावा है कि जो बम गाजा पर पाँच हजार के करीब तो बम मुजाहिदीन को मिले हैं, लेकिन जो बम बरसाए गए हैं उनकी तादाद पचास हजार से भी ज़्यादा है। तो मुजाहिदीन बता रहे हैं कि गाजा के अंदर हमारे पास असलाह की कमी नहीं है और हम दुश्मनों से लड़ने के लिए वेफर मुख्तार में गोला बारूद तैयार भी कर रहे हैं और मौजूद भी हैं। इसके अलावा आज एक और बड़ी खबर हमास की तरफ से जारी हुई, जिसमें बताया गया कि इसराइल और अमेरिका झूठ बोल रहे हैं दुनिया के सामने और वो हमास के साथ है। मुस्कराहट में नई नई शरारतें और नए नए मुतालबा ऐड करके मुस्कराती राउंड को और मुस्कराती अमल को सबूत कर रहे हैं। अगर इसराइल अपने कैदियों को गाजा से रिहा नहीं करवाना चाहता है तो हमें कोई शौक नहीं है उनके कैदी छोड़ने का। तो इसराइली कैदी जो हमारे कब्जे में है वह अब आइंदा के बाद रोशनी नहीं देख सकेंगे। वह हमेशा के लिए या तो वह सुरंगों के अंदर रहकर मर जाएंगे या फिर वह इसराइली बमबारी में मारे जाएंगे। अगर इसराइली अवाम वाकई अपने कैदियों को छुड़ाना चाहती है तो उसके लिए उन्हें अपने वजीर ए आजम मजलूम दहशत गर्द नेतन्याहू पर प्रेशर डालना होगा। यह हमास की ताज़ा तरीन स्टेटमेंट है जिनके खिलाफ इसराइल की सड़कों पर रोज़ाना एहतिजाज होता है। रोज़ाना इसराइली अवाम सड़कों पर निकलती है, मुर्दाबाद नेतन्याहू के नारे लगाती है। अगर इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू गाजा की जंग को बंद नहीं करेगा तो ये शहीद वजीर ए आजम खुद कत्ल हो जाएगा। ये इसराइल के बड़े बड़े जानकार कह चुके हैं। इसराइल के अंदर हालात बहुत खराब हैं। अंदरूनी खाना, इसराइल में लड़ाई चल रही है। अंदरूनी खाना, इसराइल में बगावत चल रही है। यहूदी बिखरे हुए हैं, यानी जो यहूदी कैदी गाजा में कैद हैं।
एक सौ बीस या तीस से ज़्यादा उनके रिश्तेदार परेशान हैं, वो सड़कों पर हैं और फिर आम यहूदी जिनकी जिंदगियां तबाह हुई हैं इस जंग की वजह से और जिनकी नौकरियां खत्म हुई हैं और जिनका रोजगार मामूली जिंदगी मुतासिर हुए हैं, क्या इतने अरसे तक इसराइल जंग नहीं लड़ सकता है? इसराइल के पास अपना असला खत्म हो गया है। इसराइल के पास अपनी फौज खत्म हो गई है। आखिर कब तक अमेरिका इसराइल को दूध पिलाता रहेगा? आखिर कब तक यूरोप और अमेरिका इसराइल को माली तौर पर सपोर्ट करते रहेंगे? बिल आखिर उनके बिल आखिर वो थक जाएंगे और वो पीछे हट जाएंगे और वो भागेंगे। भारत, अफ्रीका, गाजा के अंदर मुजाहिदीन की तरफ से दुश्मनों के खिलाफ तबाह की कार्रवाई जारी है। दूसरी तरफ इसराइली दहशतगर्दों की गाजा के अंदर शदीद बमबारी चल रही है। मेरे सामने पंद्रह घंटों में जो इसराइली दहशतगर्दों के दहशतगर्दी है, उस हवाले से रिपोर्ट मौजूद है। रिपोर्ट के मुताबिक जो इस वक्त मुख्तलिफ इलाके हैं, जो गाजा के मुख्तलिफ इलाके जहां पर मुहाजिर और रिफ्यूजी हैं, वहां पर इसराइली दहशतगर्दों की शदीद बमबारी देखी गई है। पिछले पंद्रह घंटों में शहरी बमबारी में मामूली तौर पर नब्बे मुसलमान शहीद और जख्मी हुए हैं। नासिर इकराम जानबूझकर जो मुहाजिरों के कैंप हैं, स्कूल जहां पर लोगों ने पनाह ली हुई है और जो खेमे हैं उनको टारगेट किया जाता है। जानबूझकर बाजारों को, अस्पतालों के करीब की इमारतों को और पब्लिक प्लेस को टारगेट किया जाता है, जो शहर की बदतरीन किस्म की गाजा के मुसलमानों के साथ जुल्म और बर्बरता की वाज़ेह तौर पर दलील है। दूसरी तरफ आज की सबसे बड़ी एक और खबर मेरे सामने है। लेबनान से हिजबुल्लाह ग्रुप के इसराइल के खिलाफ शदीद तवक्कुल हमले चल रहे हैं। लेबनानी हिजबुल्लाह ग्रुप की जानिब से आज सुबह सवेरे मेरे इसराइल के इलाके नहरिया पर हमला किया गया है, जहां पर कई बमबारी ड्रोन तैयार जाकर इमारतों पर लगे हैं और काफी नुकसान पहुंचा है। इसराइली मीडिया के मुताबिक यह बमबारी ड्रोन तैयार है। दरअसल नहरिया में वाक़े इसराइली फौजी अड्डे पर दागे गए थे, लेकिन गलती से ये एक दूसरी इमारत पर जाकर लगे। अगर इसराइली फौजी अड्डे में जाकर ये तैयार ड्रोन तैयार गिरते तो बड़ी तबाही मची थी। दूसरी तरफ लेबनानी हिजबुल्लाह ने बताया है कि हमने पिछले पंद्रह घंटों में इसराइल के खिलाफ मस्जिद बीस से ज्यादा बमबारी, ड्रोन तैयार से और मिसाइलों से हमले किए हैं। इसके अलावा इसराइली फौज की लेबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर शदीद गोलाबारी और बमबारी देखने को मिल रही है।
लेबनान से होने वाली ताज़ा तरीन खबरें हैं मेरे सामने की पिछले पंद्रह घंटों में रात बारह बजे से लेकर आज दिन तीन बजे तक की तफसील है कि पिछले पंद्रह घंटों में शहरी बमबारी में मस्जिद पंद्रह से जाहिद मुसलमान लेबनान के अंदर शहीद हुए हैं, जिनमें कुछ हिजबुल्लाह के कमांडर और जंगजू भी शामिल हैं, तो बड़ी शदीद झड़पें और बड़ी शदीद लड़ाइयाँ इस वक्त नासिर इकराम लेबनान और इसराइल के दरमियान बॉर्डर एरिया पर चल रही हैं। जो एक और बड़ी खबर इस वक्त मेरे सामने है वह गाजा के अंदर से है। खबर यह है कि गाजा के अंदर जो अस्पताल हैं वहां पर लोगों के इलाज की सहूलियतें पहले तो है ही नहीं और जो रियायत है वह भी नहीं है। और इसराइली फौज की अब मजीद दरिंदगी है कि अस्पतालों तक जो फ्यूल है जिससे दवाई की किल्लत को पूरा किया जाता है वह भी भेजने नहीं दिया जा रहा है। और सेहत का जो मामला है और लोगों के इलाज का जो मामला है वह बहुत मुतासिर हो रहा है। ताज़ा तरीन गाजा की वजारत सेहत की तरफ से रिपोर्ट शुरू हुई है। एक और बड़ी खबर है इकराम इसराइल के अंदर जो सात अक्टूबर का हमला हुआ है, जो मुजाहिदीन ने सात अक्टूबर को इसराइल के खिलाफ है ऑपरेशन तोहफा अल अक्सा लॉन्च किया था। इस हवाले से मेरे सामने खबर है इसराइली मीडिया नेटवर्क मारी की खबर है कि इसराइली फौज के जो टॉप कमांडर और जनरल हैं उनको रोक दिया गया है कि वह सात अक्टूबर के मामले की तहकीकात ना करें। मैरी ने इसराइली फौजी साराह से ये खबर दी है कि मसूद निहायत अरकान या मालूम नहीं किस हकीकत अमल वारदात कर दिया कि इसराइली फौज के जो टॉप मिलिट्री कमांडर हैं वो इस वक्त जो सात अक्टूबर की इन्वेस्टिगेशन है वो कर रहे हैं, लेकिन उन्हें रोक दिया गया है कि वो इन्वेस्टिगेशन ना करें। और ये भी बताया जा रहा है कि इस वक्त जो इसराइली हुकूमत है और इसराइली फौजी जनरल और कमांडर्स हैं, इनके बीच शदीद इख्तिलाफ चल रहे हैं। सात अक्टूबर की इन्वेस्टिगेशन को लेकर सात अक्टूबर को मुजाहिदीन ने इसराइल पर कैसे हमला किया, यह इसराइल के लिए बदतरीन किस्म का तबाह कुन हमला था। लेकिन इसराइल का वजीर ए आजम आज भी अपनी शिकस्त को तस्लीम नहीं करता है। इसराइल की अवाम समझती है कि वजीर ए आजम सात अक्टूबर में गफलत का मुंतजिर है और दुनिया ने देखा कि सारी फौज जो दुनिया के अंदर अपने आप को दुनिया की ताकतवर फौज कहलवाती थी, वो मुजाहिदीन के हाथों सात अक्टूबर को बेबस नजर आई। दूसरी तरफ आज की एक और बड़ी खबर है। मेरे सामने सर्बिया से फ़लस्तीन का इलाका वेस्ट बैंक है अल अरबिया, वहां से खबर मौजूद है।
मेरे सामने की ज़मीन के इलाके में इसराइली फ़ौज की दोबारा से दरिंदगी देखी गई है। जनीन के इलाके में इसराइली फ़ौज का ऑपरेशन देखा गया है। कल रात जनीन के इलाके में मुजाहिदीन की बड़ी तादाद में पेट्रोलिंग देखी गई है और मुजाहिदीन सड़कों पर निकले और मुजाहिदीन ने सड़कों पर निकलकर यह कहा कि हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे, चाहे हमारे कितने ही लोग शहीद इसराइल कर दे, लेकिन हम इसराइल के खिलाफ अपनी मजम्मत की तहरीक जारी रखेंगे। हम इस वक्त वेस्ट बैंक के अंदर भी हालात बहुत खराब हैं। मुजाहिदीन के फ़िदाई हमले भी चल रहे हैं और मुजाहिदीन की फ़िदाई कार्रवाइयाँ भी चल रही हैं। आज की एक और बड़ी अहम खबर है। उस दिन से और दिन के अंदर एक गुलदस्ता रोज जॉर्डन के एक मुसलमान माहिर हाजी थे, जो अपनी फौज के अंदर भी रह चुके थे। उन्होंने जो फिदाई हमला किया था उस पर रात गए अबू ने उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। तो आज मेरे सामने उज्जैन से खबर आई है कि माहिर अल जाफरी जो Urdu नहीं फिदाई मुजाहिद था, जिसने कल हमला करके तीन यहूदी हलाक किए थे। उस माहिर जाजी के खानदान ने बाकायदा अपने इसे फिदाई मुजाहिद को अकीदत पेश किया है और आज उनका बड़ा भरपूर इस्तकबाल करके उनका जनाजा अदा किया गया है। और यही नहीं, उस कबीले के लोगों ने कहा है कि गाजा और फ़लस्तीन के मुसलमानों का खून हमारे बहुत से नामी जो कबीले हैं उसके खून से ज़्यादा महंगा नहीं है, ज़्यादा कीमती नहीं है। हमारा खून ज़्यादा कीमती नहीं है। फ़लस्तीन के मुसलमान जब शहीद हुए हैं तो कोई बात नहीं, हमारा दफा के लिए, फ़लस्तीन के लिए अपना खून हम इसी तरह से देते रहेंगे। फिर एक और अहम बात आई कि जब उस माहिर अल जैसी जो फिदाई मुजाहिद था उसकी बीवी को बताया गया, किसी खातून ने के अब्बू ने बयान दिया है और खिराज अकीदत पेश किया है। इससे पहले मुजाहिद माहिर अल जाफरी को उसकी बीवी जो रो रही थी वो खामोश हो गई और अब्बू ने यह भी बताया अपने बयान में कि तमाम मुजाहिदीन ने गाजा के अंदर मैदान जंग में उसे माहिर अल जैसी नामी फिदाई मुजाहिद और सुन्नी मुसलमान था जिसने चेक पोस्ट पर हमला करके तीन यहूदी फौजी हलाक किए थे, उनका जनाजा अदा किया है। तो यह बहुत बड़ा एहसास है। तो इस पर Urdu के मुसलमान कल रात बाकायदा हमने देखा Urdu के अंदर के बड़े बड़े एहतजाज हुए, रैलियां निकली और उससे फिदाई मुजाहिद को एप्रिशिएट किया गया। असली काम Urdu और फ़लस्तीन ये जुड़े हुए हैं और Urdu के पास फ़लस्तीन के हाल की तसल्ली भी है।
लेकिन हैरत इस बात पर है और अफसोस भी है इस बात पर कि Urdu हुकूमत जो है वह फ़लस्तीन के अंदर बर्बरता और दहशत गर्दी को ना तो रुकवा पाई है, बल्कि अपनी सरजमी से इसराइल को खाने पीने का सामान और सामान ले जाने की इजाज़त दी जाती है। जिस पर Urdu के मुसलमानों का ये रवैया ने जितने भी मुसलमान मुल्क हैं, अरब मुल्क हैं, जहाँ जहाँ भी मुसलमान आबाद हैं, वो अपनी हुकूमतों के साथ नहीं है और उनकी हुकूमतें उनके ऊपर कंट्रोल किए हुए हैं। तो भारत का Urdu, मिस्र और इसी तरह से बाकी जो आसपास के मालिक हैं, वहां के लोग मुसलसल गाजा और फ़लस्तीन के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ज़रूरी इस बात ज़रूरत इस बात की है कि सारे मुसलमान मुल्क के मिलकर मुत्तहिद होकर आवाज़ बुलंद करें ताकि जो गाजा के अंदर इसराइली दरिंदगी और दहशत गर्दी है वो रुक सके। आखिर में एक और बड़ी खबर सामने रखेंगे। अमेरिका के फौजी इदारे पेंटागन ने दावा किया है कि हमने 24 घंटों में यमनी खुशियों के तीन मिसाइलों की साइट्स को तबाह कर दिया है। यमनी उसी दो जगह से ड्रोन तैयार दागने की कोशिश कर रहे थे। हमने वहां भी बमबारी की और यमनी खुशियों के ड्रोन हमलों को भी नाकाम बनाया। तो अमेरिका रोजाना जाकर बमबारी करता है यमन में और यमनी अंसारुल्लाह खुशियों के अमेरिका और इसराइल के खिलाफ जो हमले हैं उनको रोकने की कोशिश करता है। लेकिन नासिर इकराम, हकीकी बात यह है, सच्ची बात यह है कि इस वक्त जो बाहरी अहमर है, रेड सी है, वो इसराइल के लिए बंद है और इसी तरह से रेड सी यूरोपियन और अमेरिकी जहाज़ों के लिए भी बंद है। और पिछले 11-12 महीनों में यूरोप और अमेरिका को बाहरी अमेरिकी बंद से बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। बहुत बड़ी तबाही और बर्बादी उठानी पड़ रही है। बहरहाल ये अब तक की मालूमात थी, खबरें थीं, डेवलपमेंट थी जो।